Hello everyone and welcome to NEET Buddy. अगर आप लोग यहाँ पे नए हैं तो आपको बता दूं कि हम यहाँ पे क्या करते हैं। हम यहाँ पे आप लोग के लिए डेली बेसिस में बायोलॉजी एमसीक्यूज लेके आते हैं ताकि NEET एग्जाम से पहले आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस हो सके और NCERT पर आपका स्ट्रॉन्ग होल्ड हो सके। साथ ही साथ आप लोग के लिए यहाँ पे NEET की PREPARATION TIPS एंड ट्रिक्स भी लेके आते हैं ताकि NEET की प्रिपरेशन में आपकी थोड़ी सी हम मदद कर सकें। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने NCERT बुक कैसे पढ़ना है ताकि आप NCERT को अच्छे से रिटेन कर सके और NEET में अच्छा स्कोर कर सके। 90% of questions in NEET comes from NCERT, ये आप सबको पता होगा, लेकिन फिर भी वही NCERT बुक पढ़ के कुछ लोग टॉपर बन जाते हैं और कुछ लोग NEET क्रैक नहीं कर पाते। ऐसा क्यों होता है? NCERT एक बहुत ही ज्यादा ट्रिकी बुक है। दिखने में ये बुक ज्यादा मोटी नहीं है, ना ही इसके दो पार्ट है, बस एक इलेवेंथ में एक बुक है, ट्वेल्थ में एक बुक है और दोनों बुक उतनी मोटी नहीं है। लेकिन NCERT बुक में इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा है और NCERT बुक की हर एक लाइन इंपॉर्टेंट होती है और ये चीज, ये फैक्ट लोग काफी बार इग्नोर कर देते हैं। आज के इस वीडियो में आपको मैं ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं कि कैसे आपने NCERT अच्छे से पढ़नी है, कैसे आप उसको इजीली रिटेन कर सकते हैं। NCERT के बहुत सारे ऐसे सेक्शंस हैं जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और NCERT के एक बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन सेक्शंस हैं जो एक्सप्लोर नहीं हुए अब तक, जहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं बट अब तक बने नहीं है। तो ये मत सोचिएगा कि NCERT से इतने सालों से क्वेश्चंस आ रहे हैं तो NCERT बुक खत्म हो चुकी है, अब उससे क्वेश्चंस और बन नहीं सकते। नहीं, NCERT को पढ़ने का क्या तरीका होना चाहिए, NCERT आप कैसे रिटेन कर सके, आज के इस वीडियो में ये सारी चीजें आपको बताऊंगा। सो ये वीडियो आखिरी तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। So without wasting much time, let's get started. देखो, NCERT में दो पार्ट है, टेक्स्ट और डायग्राम्स एंड टेबल्स। अब टेक्स्ट तो हर कोई पढ़ता है, लेकिन डायग्राम्स एंड टेबल्स काफी बार लोग छोड़ देते हैं, वो छोड़ना नहीं है। डायग्राम्स आपको दो चीजों में हेल्प करेंगे। एक तो आपको टेक्स्ट समझने में हेल्प मिलेगी ताकि आप टेक्स्ट इजीली रिटेन कर सके और एग्जाम में एमसीक्यूज जल्दी जल्दी सॉल्व होंगे उससे। दूसरी चीज, डायग्राम से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, मतलब सेम टू सेम NCERT का डायग्राम उठा के दे देंगे, उसके बाद लेबलिंग पूछ लेंगे या क्या है वो पूछ लेंगे। एग्जाम्पल देता हूँ, AIIMS 2016 में आए हुए सारे क्वेश्चंस आगे बताने वाला हूं मैं। सबसे पहला क्वेश्चन था आइडेंटिफाई द गिवन स्ट्रक्चर। ये डिट्टो स्ट्रक्चर NCERT में दिया हुआ है। ये NCERT क्लास इलेवेंथ की बुक से निकाला है मैंने, यूरेसिल का स्ट्रक्चर है ये, और डिट्टो स्ट्रक्चर देके डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा, आइडेंटिफाई द स्ट्रक्चर। कोई ट्रिक यूज नहीं किया, कोई कुछ यूज नहीं किया, डायरेक्ट NCERT का डायग्राम से क्वेश्चन आ गया। दूसरा क्वेश्चन आया था identify the parts labelled A B C D in the given figure, और ये फिगर क्लास ट्वेल्थ के NCERT में प्रेजेंट है।
डिट्टो डायग्राम है, वहाँ पे आपको कलर्ड मिलेगा, यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट इमेज दे रहा हूँ मैं आपको, लेकिन वहाँ पे आपको coloured same to same diagram आता है और लेबलिंग पूछ लेंगे वो। दूसरा क्वेश्चन था ये। अब ये भी एग्जैक्ट डायग्राम तो नहीं है, लेकिन काफी सिमिलर डायग्राम है क्लास इलेवेंथ के NCERT में। और अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो पूरा का पूरा आपको पता चल जाएगा कि ए पल्मोनरी वेन है, बी सिस्टमिक आर्टरी है, सी सिस्टमिक वेन है और डी पल्मोनरी आर्टरी है। Same diagram, almost same diagram, काफी हद तक सेम है, बस वो ऊपर प्रेशर चेंजेस इसमें मेंशन नहीं है। ये एक और डायग्राम है, अगेन ये डिट्टो डायग्राम तो NCERT में नहीं है, लेकिन काफी सिमिलर डायग्राम दे रखा है NCERT में। सो, अगर ये NCERT वाली डायग्राम आपने पढ़ी थी, ये क्लास ट्वेल्थ में दे रखा है, अगर ये NCERT वाली डायग्राम आपने पढ़ी होगी तो ये इजीली आप सॉल्व कर लोगे क्वेश्चन। ये एक और है नॉस्टॉक का डिट्टो सेम डायग्राम NCERT में दिया हुआ है, डिट्टो, कोई फर्क नहीं है। और डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा गया है, ए क्या है बी क्या है। अगर NCERT डायग्राम आपने पढ़ रखी है तो ए पता चल जाएगा आपको हेटेरोसिस्ट है और बी है म्यूसिलेजिनस शीथ, कोई कंफ्यूजन ही नहीं होगा। सो डायग्राम्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टेक्स्ट हर कोई पढ़ता है, लेकिन डायग्राम अगर आप पढ़ लो और उसे डिट्टो रटा हुआ होना चाहिए, लेबलिंग भी और डायग्राम के नीचे टेक्स्ट क्या दिया है सब कुछ आपको रटा हुआ होगा, तो एक आपको एक एक्स्ट्रा एज मिलेगा कि कहीं डायग्राम से कोई क्वेश्चन आ गया तो वो आप इजीली सॉल्व कर लोगे। सो डायग्राम NCERT का बिल्कुल मिस नहीं करना। दूसरी चीज है डायग्राम के नीचे का टेक्स्ट। अब कुछ कुछ डायग्राम तो ठीक है, एक लाइन दिया है क्या है वो डायग्राम में वो लिखा होता है, लेकिन कुछ कुछ डायग्राम जैसे कि क्लास इलेवेंथ का ये डायग्राम दिखा रहा हूँ, इसमें हाइड्रोपोनिक प्लांट प्रोडक्शन पूरा कैसे होता है हाइड्रोपोनिक प्लांट प्रोडक्शन, ये पूरा इस डायग्राम के नीचे देखा है। ये डिस्क्रिप्शन अब पूरे टेक्स्ट में कहीं नहीं दिया है। सो, अगर आप डायग्राम के नीचे वाला टेक्स्ट ये मिस कर जाएँगे तो हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है, प्लांट प्रोडक्शन उसके थ्रू कैसे होता है, ये आपको पता ही नहीं चलेगा क्योंकि टेक्स्ट में ये दिया नहीं है। सो डायग्राम देखना, लेबलिंग इज इंपॉर्टेंट, उसके साथ साथ डायग्राम के नीचे जो टेक्स्ट दिया हुआ है वो भी वेरी इंपॉर्टेंट है। सो, डायग्राम्स के बाद दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आती है टेबल्स। अब टेबल्स में दो चीजें हैं। पहला तो ये कि आप टेबल से पूरे चैप्टर का रिवीजन कर सकते हो इन शॉर्ट, और दूसरी चीज ये कि टेबल से आप कुछ ऐसी चीजें डिराइव कर सकते हो जो आपको पूरे चैप्टर में कहीं नहीं मिलेगा, और कभी-कभी टेबल से डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। एग्जाम्पल दूँगा आपको, एक चैप्टर फोर का ये टेबल है, इसमें आप कॉर्डेटा वाला फाइलम देखोगे तो यहाँ पे देखिए कि सेगमेंटेशन में कॉर्डेटा में सेगमेंटेशन इज प्रेजेंट, ये टेबल में मेंशन्ड है। पूरे चैप्टर में कॉर्डेटा के अंदर कहीं पे भी ये मेंशन नहीं है कि कॉर्डेटा में सेगमेंटेशन प्रेजेंट है। So segmentation is present in three phylum, annelid, Arthropoda and Chordata. तो यहाँ से ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि mark the correct statement, mark the incorrect statement, और उसमें ये तीन चार फाइलम दे देंगे और बोलेंगे कि सेगमेंटेशन इज प्रेजेंट और नॉट। तो वहाँ पे आपको याद रखना है कि कॉर्डेटा में सेगमेंटेशन इज प्रेजेंट।
साथ ही साथ ये पूरा का टेबल, पूरा का पूरा टेबल एक समरी है चैप्टर का। पॉरीफेरा के कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स है, सिलेंट्रेट के कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स है, ऐसे करके हर फाइलम की कैरेक्टरिस्टिक को एक टेबल में कंसाइज करके बता दिया। सो अगर आप ये टेबल याद कर ले तो आपको वो चैप्टर में एक बार बार घुसना नहीं पड़ेगा, यहीं से आपकी सारी चीजें रिवाइज हो जाएँगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, टेबल से डायरेक्ट क्वेश्चंस। इस बात है कि क्वेश्चन आया था कॉन्कावेलिन इज अ डैश, तो अगर आपने ये टेबल पढ़ा है, ये मेटाबोलाइट्स का टेबल है NCERT चैप्टर 9 क्लास 11 का, वहाँ पे कॉन्कावेलिन इज अ लेक्टिन ये डायरेक्टली टेबल के अंदर दिखा हुआ है। सो, अगर आपने ये टेबल याद किया हुआ है तो आपको किसी और चीज की सोचने की जरूरत ही नहीं है। कॉन्कावेलिन देखते ही आपको याद आ जाएगा लेक्टिन्स, ठीक है। So tables are must, diagram के साथ साथ टेबल्स भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Now let's come to the most important thing of the NCERT, that is NCERT का text. Now most of the questions, most of the क्या, almost सारे questions NEET में NCERT के text से ही आएँगे, लेकिन most of these questions won't be direct questions, ये घुमा फिरा के आते हैं और ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको टेक्स्ट का समझना बहुत जरूरी होती है। एग्जाम्पल मैं दूँगा आपको एक, चैप्टर 16 क्लास 11 NCERT का ये एक एब्स्ट्रैक्ट निकाला है मैंने। The mucosa of the stomach has gastric glands. Gastric glands has three major types of cells, namely mucous neck cell which secretes mucus, peptic or chief cells which secretes proenzyme pepsinogen, parietal or oxyntic cells which secretes HCl and intrinsic factor. अब एक क्वेश्चन दूँगा आपको, which of the following statement is incorrect? Peptic cell secretes pepsin, mucous neck cell secretes mucus, parietal cell secretes HCl, oxyntic cell secretes intrinsic factor. Which of the following statement was incorrect? Now the correct answer is peptic chief cell secretes proenzyme pepsinogen. और मैंने ऑप्शंस में क्या दिया? Peptic chief cell secretes pepsin, which is an incorrect answer. तो यहाँ पे ये ट्रिक था कि आपको प्रोएंजाइम वर्ड याद रखना है पढ़ते समय। सो, ऐसे चीजें आपको याद रखनी जब आप पढ़ते हो, ये एक एक छोटी छोटी चीजें जो आती है वो NEET में क्वेश्चन बन के आ जाता है। अब यहाँ पे पेप्सिनोजेन लिखा है और आपने सोचा कि पेप्सिनोजेन पेप्सिन सेम है, नो इट्स नॉट सेम। वो एक छोटा सा प्रोएंजाइम वर्ड पूरा आंसर बदल देता है। एक दूसरा एग्जाम्पल है, ये न्यूरोलॉजी सीएनएस वाले चैप्टर का क्वेश्चन एब्स्ट्रैक्ट है। इसमें क्या लिखा है यहाँ पे, there are two types of axons, myelinated and non myelinated. The myelinated nerve fibers are enveloped with Schwann cells, which forms a myelin sheath around the axon.
Unmyelinated nerve fiber is enclosed by a Schwann cell but does not form a myelin sheath around the axon. अब ये लोगों के दिमाग में बैठ जाता है माइलिन शीथ कौन बना रहा है, श्वान सेल्स, मतलब माइलिनेटेड सेल्स में श्वान सेल्स प्रेजेंट है और अनमाइलिनेटेड नर्व फाइबर्स में श्वान सेल एब्सेंट है। ये गलत है। श्वान सेल्स दोनों टाइप ऑफ फाइबर्स में प्रेजेंट है, माइलिनेटेड में भी अनमाइलिनेटेड में भी, लेकिन अनमाइलिनेटेड में श्वान सेल्स कभी भी आपका माइलिन शीथ नहीं बना रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि श्वान सेल वहां पे एब्सेंट है। तो इसमें एक ऐसा क्वेश्चन आ सकता है असर्शन रीजनिंग का। Assertion, the nerve transmission or impulse transmission in myelinated nerve fibers is speeder. Reasoning, the unmyelinated nerve fibers do not have Schwann cells. अब आपको चार ऑप्शंस तो पता होंगे। इसमें लोग क्या करेंगे कि assertion is correct, reason is wrong, लेकिन ये गलत है। इसमें दोनों असर्शन और रीजन गलत सही है। So the correct answer would be assertion as well as reason is correct. However the reason is not the correct explanation of the assertion. So ये छोटी-छोटी चीजें होती है NCERT के टेक्स्ट में जो आपको याद रखना है और पढ़ते समय अगर आप ध्यान देंगे उसमें तो आपको चीजें याद रहेंगी और जब आप NEET के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे तो वहां पे आपको जरूर हेल्प मिलेगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज होती है टेक्स्ट में आपको रीडिंग बिटवीन द लाइंस आनी चाहिए। अब रीडिंग बिटवीन द लाइंस का मतलब क्या है? मतलब ये है कि NCERT टेक्स्ट में जो उन्होंने लिखा है that's fine, उसके अलावा जो उन्होंने लिखा नहीं है वो भी आपको समझ आना चाहिए। मतलब टेक्स्ट से आपको चीजें डिराइव करनी आनी चाहिए। एक एग्जाम्पल दूंगा अगेन आपको, ये ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व है, ठीक है, NCERT का डायग्राम में NCERT का एब्स्ट्रैक्ट है। यहाँ पे क्या लिखा है, factors like PCO2, H plus ion concentration, etc. affect the binding of oxygen to hemoglobin. In alveoli, where there is high partial pressure of oxygen, low partial pressure of carbon dioxide, lesser H plus ion concentration and low temperature, the factors are all in favorable of formation of oxyhemoglobin. Oxyhemoglobin formation मतलब कर्व का मूवमेंट कहाँ पे होगा हमारा, towards the left hand side, right? So इन सारे factors, high partial pressure of oxygen, low partial pressure of carbon dioxide, lesser H plus ion concentration and low temperature, ये सारे factors shift of the oxygen dissociation curve towards the left कराएंगे। अब ये कहीं पे भी NCERT टेक्स्ट में नहीं लिखा है कि ये सारे फैक्टर्स ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को लेफ्टवर्ड शिफ्ट कराएंगे, लेकिन ये आपको डिराइव करना है। ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व क्या बता रहा है हमारा, सैचुरेशन बता रहा है हीमोग्लोबिन का, है ना। ऑक्सी हीमोग्लोबिन अगर इजीली बनेगा, वो इजीली सैचुरेट हो रहा है, मतलब वो इजीली लेफ्टवर्ड साइड में शिफ्ट करेगा, the curve will move towards leftward side. और अगर ऑक्सी हीमोग्लोबिन हमारा इजीली नहीं बन रहा या ऑक्सी हीमोग्लोबिन हमारा डिसोसिएट कर रहा है, मतलब कर्व हमारा राइट हैंड साइड मूव कर रहा है। और कौन-कौन से फैक्टर्स हमारे कर्व को राइट हैंड साइड मूव करेंगे, वो है low POT, sorry low partial pressure of oxygen, high partial pressure of carbon dioxide, high H plus ion concentration and higher temperature. So ये सारी चीजें हमारे कर्व को राइटवर्ड शिफ्ट करेंगे। अब ये पूरे टेक्स्ट में कहीं पे मेंशन नहीं है leftward shift, rightward shift, लेकिन आप ये टेक्स्ट और डायग्राम दोनों को मिलकर डिराइव कर सकते हैं। सो, ऐसे चीजें डिराइव करके आपको याद करनी है। सो, ये तो सारे टिप्स थे जो आप मैंने दिए। आपको डायग्राम्स में ध्यान देना है, आपको टेबल्स में ध्यान देना है, आपको NCERT के टेक्स्ट को ध्यान से पढ़ना है, एक एक वर्ड से क्वेश्चन बन सकता है वहां पे। साथ ही साथ जब आप NCERT पढ़ रहे हो तो आपको रीडिंग बिटवीन the lines करना है, चीजें आपको डिराइव करके याद रखनी है। सो, ये सारे तो टिप्स थे कि NCERT कैसे पढ़नी है। अब NCERT एक बहुत ही अच्छी से डिजाइन की गई बुक है जहां पे आप चीजों को याद रखने के अपने अपने तरीके निकाल सकते हैं। मेरा एक तरीका ये था कि अगर मैं कोई भी एक्स्ट्रा चीज पढ़ूंगा, अगर मैं कोई भी अलग चीज पढ़ूंगा, so I use to write them down. और NCERT बुक में हर पेज में लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड में ऐसे ब्लैंक स्पेसेस है। ये ब्लैंक स्पेसेस दिए ही इसलिए है ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट या कोई भी चीज जो आप डिराइव कर रहे हो उस टेक्स्ट से उसी के साइड में लिख ले, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आप पढ़ रहे हो तो उस टेक्स्ट के साथ आपने उस टाइम पे जब आपने पहली बार पढ़ा या दूसरी बार पढ़ा, आपने क्या डिराइव किया या आपने कहीं और कुछ एक्स्ट्रा पढ़ा उसके बारे में, तो वो क्या चीज थी वो आप तभी के तभी रिवाइज कर ले। सो NCERT के पेजेस के साइड में जो स्पेसेस है, ब्लैंक स्पेसेस, उसको यूज कीजिए और उसमें अपने छोटे-छोटे, ये नहीं कह रहे कि पूरा भर दीजिए नोट से, नहीं, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको लग रहा है कि इस टेक्स्ट से मैंने डिराइव किए या किसी और बुक में ये दिया हुआ है, NCERT में नहीं दिया हुआ, जो कि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है, वो सब उसी टॉपिक के साइड में पेज में लिख लीजिए। इससे क्या होगा कि रिवाइज करने में क्या होता है ना कि हम लोग बहुत सारी बुक से पढ़ते हैं। NCERT तो एक मेन बुक है हमारी, उसके बाद हमने रेफरेंस कभी नेट में कुछ देख लिया, कभी हमने कि-, किसी और बुक से पढ़ ली, तो बाद में जब आप चीज़ें याद करोगे, बाद में जब आप चीज़ें रिवाइज करोगे, अगर वो सारी चीज़ें एक जगह कंपाइल नहीं है तो मिलेंगी नहीं आपको। बार बार आप तो नेट सर्फ नहीं करोगे, बार बार वो रेफरेंस बुक तो नहीं पढ़ोगे, बार बार NCERT ही पढ़ोगे ना। इसीलिए कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मिले तो उस टॉपिक के साइड में ही जॉट डाउन कर लीजिए, रिवाइज करते समय आपको बहुत हेल्प मिलेगी। सो गाइस, ये थे कुछ tips on about how to read NCERT book ताकि आप NEET में अच्छा स्कोर कर सके। गाइस, एक चीज याद रखिएगा, NCERT book is the base. So NCERT तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है। अपने अपने तरीके अपने अपने निकालिए आप लोग, ताकि आप NCERT कैसे पढ़ सके। जितनी ज्यादा बार पढ़ेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि NCERT कैसी बुक है जो आप जितनी बार पढ़ ले हर एक बार कुछ ना कुछ नई चीज निकलेगी जो आपने पिछली बार नोटिस नहीं की होगी। सो NCERT जितनी बार हो सके उतनी बार पढ़िए।
So all the best and keep studying hard. Do like and share this video if you find it helpful, and अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। डेली एमसीक्यू वीडियोस बहुत हेल्पफुल है। पिछले टाइम जब मैंने डाला था उसको बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला था। आई एम श्योर इस बार भी आप लोग को वो हेल्पफुल ज़रूर लगेगा। Thank guys for watching, bye bye.